वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम है जो नेक्स्ट पार्ट रीड करेंगे इसका, द रैट ट्रैप का। But while he was riding up to the manor house, जब वो घोड़ा गाड़ी में बैठकर जमींदार के, जगीरदार के घर जा रहा था, ही हैड ईवल फोरबोडिंग्स, उसको कुछ बुरा होने का पूर्वाभास हुआ। Why the devil did I take the that fellow's money, मेरे जैसे राक्षस ने उस आदमी का पैसा क्यों चुराया। ही थॉट, उसने सोचा, now I am sitting in the trap, मैं जाल में बैठा हुआ हूँ, and will never get out out of it, में से बाहर नहीं आ पाऊँगा। The next day was Christmas Eve, अगले दिन जो है वो क्रिसमस संध्या है। And when the iron master came into the dining room, जब वो भोजन कक्ष में आया फॉर ब्रेकफास्ट, सुबह के नाश्ते के लिए, ही प्रोबेबली थॉट, उसने सोचा, विद सेटिस्फैक्शन, उसको संतुष्टि हो रही थी, of his old regimental comrade, अपने उसको पुराने रेजिमेंट के साथी के बारे में सोचकर, whom he had run across, जिसको वो मिला था, सो अनएक्सपेक्टेडली, संयोगवश मिला था। First of all we must see, हमें देखना होगा, it that he gets a little flesh on his bones, हमें ये देखना होगा कि उसकी हड्डियों पे कुछ मांस आ जाए। He said to his daughter, उसने अपनी पुत्री को कहा, who was busy at the table, जो टेबल के ऊपर व्यस्त थी। And then we must see, हमें देखना होगा, दैट ही गेट्स समथिंग, उसको कुछ मिल जाए, एल्स टू डू, करने के लिए, than to run around the country selling rat traps, उसको देश में इधर उधर जो चूहेदानियों के बेचने के अलावा को करने को काम मिल जाए। इट इज़ क्यूर, ये अजीब है, that the things have gone downhill with him, with him, उसके साथ उसकी जो दशा बिगड़ती गई, एज बैडली एज दैट, जित इतनी बुरी, सेड द डॉटर, पुत्री ने कहा। लास्ट नाइट, अंतिम रात्रि, I did not think there was, मुझे नहीं लगता था कि there was anything about him to, कुछ ऐसा हो, टू शो, जिससे पता चले, that he had once been an educated man, कि वो एक बार शिक्षित, शिक्षित आदमी था। You must have patience my little girl, said the father, पिता ने कहा मेरी छोटी पुत्री आपको धैर्य रखना होगा। As soon as he gets clean and dressed up, जैसे ही वो स्वच्छ और अच्छे कपड़े पहनेगा, you will see something different, आप कुछ अलग देखेंगे। Last night he was naturally embarrassed, पिछली रात्रि वो स्वाभाविक तौर पर शर्मिंदा था। The tramp manners will fall away, जो from with him with the tramp clothes, उसके जो आवारा तौर तरीके हैं आवारा कपड़ों के साथ चले जाएँगे। जस्ट एज ही सेड, उसने कहा, दिस डोर ओपन, ये दरवाज़ा खुला, एंड द स्ट्रेंजर एंटर्ड, और अजनबी ने प्रवेश किया। Yes now He was truly clean and well dressed, वो अब बिल्कुल स्वच्छ और अच्छे कपड़े पहने हुए हैं। The valet had bathed him, नौकर ने उसको नहला दिया है, कट his hair, बाल काट दिए हैं, एंड शेव्ड हिम, उसकी दाढ़ी बना दी है। Moreover he was dressed in a good looking suit of clothes which belong to the iron master. इसके अतिरिक्त वो अच्छा लग रहा है कपड़ों में जो लोहा मिल मालक के हैं। He wore a white shirt, उसने एक सफ़ेद शर्ट पहनी हुई थी, एंड ए स्टार्च्ड कॉलर, और कलफ वाला एक कॉलर था जिसका कलफ वाला कॉलर था, एंड होल शूज, और पूरे जूते पहने हुए थे। बट ऑल्दो, यद्यपि, his guest was no so well groomed, उसका जो अतिथि था बहुत साफ सुथरा था। The iron master did not seem pleased, ऐसे लगा कि वो खुश नहीं हुआ। He looked at him with puckered brow, उसने त्योड़ियां डालकर उसको देखा माथे के ऊपर। And it and it was easy to understand, ये आसान था समझने के लिए, that when he had seen the strange fellow, जब उसने अजनबी को देखा, इन द अनसर्टन रिफ्लेक्शन, अनिश्चित परछाई थी जो, फ्रॉम द फर्नेस, भट्टी से, he might have made a mistake, उसको गलती लगी हो। But that now when he stood there in the broad daylight, जब वो दिन के प्रकाश में वहाँ पे खड़ा है, it was impossible to mistake him for an old acquaintance, इसके लिए अब असंभव होगा गलती करना कि उसको पुराना परिचित मा-, परिचित मानना। What does this mean, he thundered, वो दहाड़ा, इसका क्या अर्थ है। The stranger made no attempt to dissimulate, जो अजनबी था उसने कोई बना, बहाना बनाने की कोशिश नहीं की। He saw at once that the splendour had come to an end, उसने देखा कि उसका शान शौकत वैभव चला गया है। It is not my fault sir, ये मेरा दोष नहीं है, he said, उसने कहा। I never pretend to be anything, मैं किसी, अ, जो है मैंने कोई बनने का बहाना नहीं किया था। बट ए पुअर ट्रेडर, मैंने अपने आप को एक गरीब, अ, व्यापारी बनाया था, व्यापारी बताया था। And I pleaded and begged, और मैंने जो थी आपके आगे प्रार्थना और याचना की थी, to be allowed to stay in, मुझे इजाज़त दी जाए रहे, इन द फोर्ज, भट्टी के अंदर। But no harm has been done, कोई, अ, कठिना, अ, क्षति नहीं हुई है। एट रोस्ट, बुरे से बुरा, I can put on my rags again and go away, मैं अपने पुराने कपड़े, फटे कपड़े पहन लूंगा और चला जाऊंगा। Well said the iron master, हाँ, हेजिटेटिंग लिटिल, कुछ हिचकिचाते हुए। It was not quite honest, ये बिल्कुल ईमानदारी वाली बात नहीं है इधर। You must admit that, आपको स्वीकार करना होगा। And I should not be surprised if, मुझे हैरानी नहीं होगी, if the sheriff would, uh, like, अगर जिला अधिकारी आए, like to have something to say in the, in the matter, उसको भी इस, uh, मामले में कुछ कहने का मौका मिले। The tramp took a step forward, वो एक कदम आगे आया, and struck the table with his fist, अपने मुक्के, मुक्का जो टेबल पे मारा। Now I am going to tell you, मैं आपको बताने वाला हूँ, मिस्टर आयरन मास्टर, श्रीमान, अ, लोहा मिल मालक, how things are, बातें कैसे होती हैं। He said, उसने कहा।
The whole world is nothing, पूरा संसार कुछ नहीं है, but a big rat trap, बड़ा चूहेदानी है। All the good things that are offered to you, जो अच्छी चीज़ें आपको पेश की जाती हैं, आर नथिंग, कुछ नहीं है, बट चीज़ रिंड्स, पनीर के टुकड़े हैं, and bits of the pork, और मांस के टुकड़े हैं, सेट आउट, जो रखे जाते हैं, to drag a poor fellow, खींचने के लिए एक गरीब आदमी को, इनटू ट्रबल, समस्या में। And if the sheriff comes, अगर शासन अधिकारी आता है, now and locks me up, मुझे जेल में डालता है, for this, then you Mister Iron must remember, लोहा मिल मालिक आपको याद रखना होगा, that day may कम, एक दिन आएगा, when you yourself may want to get a piece, big piece of pork, आपको भी एक सुअर के मांस का बड़ा टुकड़ा चाहिए, and then you will get caught in the trap, आप भी जाल में फंस जाएँगे। The iron master began to laugh, वो हंसना शुरू हो गया। That was not so badly said, जी इतना बुरा नहीं है, my good fellow, मेरे अच्छे साथी, perhaps we should let the sheriff alone on the Christmas Eve, हमें क्रिसमस की संध्या पे शासन अधिकारी को अकेला छोड़ देना चाहिए। But now get out of here as fast as you can, जितनी जल्दी हो सके यहाँ से चले जाओ। But just as the man was opening the door, जैसे वो आदमी दरवाज़ा खोल रहा था, the daughter said, पुत्री ने कहा, I think, मैं सोचती हूँ, he ought to stay with us today, वो उसको हमारे साथ रहना होगा, चाहिए। I don't want him to go, मैं नहीं चाहती कि वो जाए। एंड विद that, इसके साथ, she went, वो गई, एंड क्लोज द डोर, दरवाज़ा बंद कर दिया। What in the world are you doing, संसार में आप क्या कर रहे हैं, सेड द फादर, पिता ने कहा। The daughter stood, लड़की खड़ी रही, there quite embarrassed, काफ़ी अचंभित होकर, एंड हार्डली न्यू, उसको नहीं पता था मुश्किल से, what to answer, क्या जवाब दिया जाए। The morning she had felt so happy, सुबह वो खुश हो रही थी, when she when she thought, जब उसने सोचा, how home like and Christmassy she was going to make things for poor hungry wretch, wretch होता है अभागा, कि वो uh, बहुत खुश हो रही थी जब वो सोच रही थी कि जो पुअर भूखा अभागा व्यक्ति है वो कैसे घर की तरह महसूस करेगा, एंड क्रिसमसी, वो कैसे क्रिसमसी बनकर आ, उसके लिए आ, जो है, she was going to make thing, उसके लिए चीज़ें तैयार कर रही थी। She could not get away from the idea, वो उस विचार से दूर नहीं जा जा चुकी थी, एट वंस एकदम। एंड that was why, इसीलिए she had interceded for vagabond, इसीलिए उसने उसके लिए प्रार्थना की। I am thinking of this stranger here, said the young girl, उस नवयुवती ने कहा मैं इस अब अजनबी के बारे में सोच रही हूँ। He walks and walks the whole year long, वो पूरे वर्ष चलता चलता रहता है। And there is probably not a single place, एक मात्र ऐसा स्थान नहीं है, इन द होल कंट्री, पूरे देश में, वेयर ही इज़ वेलकम, जहाँ उसका स्वागत किया जाए, and can feel at home, घर जैसा महसूस किया जाए। वेयर एवर ही टर्न्स, जहाँ पे वो मुड़ता है, he is चेस्ड अवे उसको भगा दिया जाता है। Always he is afraid of being arrested and cross examined उसको हमेशा डर रहता है कि उसको जेल हो जाएगी और उससे जिरा होगी अलग अलग प्रश्न पूछे जाएँगे। I should like to have him मैं चाहूँगी enjoy a day of peace with us वो भी एक दिन शांति का हमारे साथ गुजारे जहाँ पे here just one in the whole year पूरे वर्ष में एक दिन। The iron master mumbled something in his beard वो अपनी दाढ़ी में कुछ बड़बड़ाया। He could not bring himself to oppose her वो उसका विरोध नहीं कर सका। It was all a mistake of course ये गलती थी she committed continued उसने जारी रखा। बट एनीवे फिर भी I don't think मैं नहीं सोचती। We ought to chase away a human being हमें किसी आदमी को भगा देना चाहिए। Whom have whom we have asked to come here जिसको हमने कहा था कि आप जहाँ पे आएँ। And whom we have promised Christmas year जिससे हमने वादा किया है कि क्रिसमस की खुशियाँ देने का। Thanks a lot have a nice day.